वहीं लोकसभा का टिकट कटने के बाद भाजपा नेता वरुण गांधी ने पहली बार एक पत्र में अपने मन की बात कही है। वरुण गांधी ने यह पत्र पीलीभीत की जनता के नाम लिखा है, जिसमें वरुण ने अब तक के अपने राजनीतिक सफर के बारे में जिक्र किया है। वरुण ने कहा है कि एक सांसद के तौर पर मेरा कार्यकाल भले ही समाप्त हो रहा हो, पर पीलीभीत से मेरा रिश्ता अंतिम सांस तक खत्म ही नहीं होगा। उन्होंने कहा, मैं आपका साथ हूं हूं और हमेशा रहूंगा। दरअसल बीजेपी ने इस पर पीलीभीत से वरुण गांधी को टिकट नहीं दिया है। पार्टी ने उनकी जगह जितिन प्रसाद को उम्मीदवार बनाया है। इसके बाद वरुण गांधी ने एक्स पर पोस्ट किए गए पत्र में पीलीभीत की जनता से कहा, भले ही कोई कीमत चुकानी पड़े, आपकी सेवा करता रहूंगा। बिना पद के भी आपके लिए मेरे दरवाजे खुले रहेंगे। वरुण गांधी ने पत्र की शुरुआत बड़े ही भावुक तरीके से की। उन्होंने लिखा, आज जब मैं यह पत्र लिख रहा हूं तो अनगिनत यादों ने मुझे भावुक कर दिया है। मुझे वो तीन साल का एक छोटा सा बच्चा याद आ रहा है जो अपनी मां की उंगली पकड़कर पहली बार पीलीभीत आया था। उसे यह पता भी नहीं था कि ये दिन धरती उसकी कर्मभूमि और यहाँ के लोग उसका परिवार बन जाएंगे। उन्होंने आगे लिखा, मैं खुद को सौभाग्यशाली मानता हूं कि मुझे सालों पीलीभीत की महान जनता की सेवा करने का मौका मिला। महज एक सांसद के तौर पर ही नहीं बल्कि एक व्यक्ति के तौर पर भी मेरी परवरिश और मेरे विकास में पीलीभीत से मिले आदर्श, सरलता और सहृदयता का बहुत बड़ा योगदान है। वरुण के इस खुले पत्र के कई मायने तलाशे जा रहे हैं। कल जितिन प्रसाद के नामांकन में भी वरुण शामिल नहीं हुए। दरअसल पीलीभीत में पहले चरण के तहत वोटिंग होगी। यहाँ पर 19 अप्रैल को वोट डाले जाएंगे। बुधवार को नामांकन का आखिरी दिन है। वहीं ये प्रक्रिया खत्म होने के बाद ये साफ हो गया है कि वरुण गांधी पीलीभीत से निर्दलीय भी चुनाव नहीं लड़ेंगे। दरअसल बीजेपी से टिकट कटने के बाद वरुण गांधी को लेकर कई तरह के कयास भी चल रहे थे।